Hello दोस्तों, Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, राजस्थान लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित फर्स्ट ग्रेड शिक्षक भर्ती परीक्षा 2024 के नवीनतम पाठ्यक्रम के अनुसार फर्स्ट पेपर के लिए मॉडल पेपर की टेस्ट सीरीज शुरू की गई थी, जिसमें दोस्तों अपने 30 मॉडल पेपर है वो कंप्लीट हो चुके हैं। आज अपना 31 नंबर का मॉडल पेपर है। कुल 75 प्रश्न इसमें शामिल किए गए हैं और हूबहू आपको ऐसा ही पेपर है वो परीक्षा में देखने को मिलेगा। रोजाना आपको मेरे साथ में चलना है। अगर आप पीछे हैं तो दोस्तों आप 3 या 4 मॉडल पेपर का टेस्ट देखें, रोजाना आप हमारे साथ में चल सकते हैं। और अगर आपने पिछले 30 मॉडल पेपर अगर नहीं देखे तो आप प्ले लिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा 1st Grade Model Paper 2024 के नाम से वहाँ फोल्डर बना हुआ है, तो आप वहाँ जाकर पिछले मॉडल पेपरों का टेस्ट है वो अवश्य दें। और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का अपना 31 नंबर का मॉडल पेपर। सबसे पहले अपन करंट अफेयर के 10 प्रश्न हैं वो पढ़ने जा रहे हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पे पहला प्रश्न, भारतीय अंडर 19 क्रिकेट टीम के कप्तान उदय प्रताप सहारण को लोकसभा चुनाव के लिए किस जिले का यूथ आइकन बनाया गया है? बताइए दोस्तों, भारतीय अंडर 19 क्रिकेट टीम, अंडर 19 क्रिकेट टीम के कप्तान हैं उदय प्रताप सहारण, ठीक है। इनको दोस्तों लोकसभा चुनाव के लिए किस जिले का यूथ आइकन बनाया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा गंगानगर का, श्री गंगानगर का दोस्तों यूथ आइकन बनाया गया है। यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए सेकंड नंबर का प्रश्न है। देखिए राज्य यानी कि दोस्तों राजस्थान के किस जिला पुलिस प्रशासन की रेंज ने अपराधियों की धरपकड़ के लिए ऑपरेशन निर्भय शुरू किया है? यानी कि राजस्थान के किस जिला पुलिस प्रशासन ने दोस्तों अपराधियों की धरपकड़ के लिए ऑपरेशन निर्भय शुरू किया है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है भरतपुर जिला प्रशासन ने दोस्तों ये ऑपरेशन निर्भय शुरू किया है। यहाँ पर सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए 3 नंबर का प्रश्न है, राज्य की किस ग्राम पंचायत को अंतर्राष्ट्रीय मानकीकरण संगठन प्रमाण पत्र से नवाजा गया है? राज्य की किस ग्राम पंचायत को अंतर्राष्ट्रीय मानकीकरण संगठन प्रमाण पत्र से नवाजा गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों मुंजासर फलोदी। मुंजासर फलोदी को दोस्तों ये नवाजा गया है। यहाँ पर सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए 4 नंबर का प्रश्न है, सुंदर क्रिकेट पुरस्कार 2024 के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? सुंदर क्रिकेट पुरस्कार 2024 के संबंध में दोस्तों कौन सा कथन सत्य है वो अपने को यहाँ पर बताना है। सीनियर वर्ग का पुरस्कार दोस्तों ज्योति चौधरी को मिला है, बिल्कुल सही है। सब जूनियर वर्ग का पुरस्कार वृंदा शर्मा को मिला है, ये भी बिल्कुल सही है। Life time achievement award Sita Bhargava को मिला है, ये भी दोस्तों इसमें क्या है, बिल्कुल सत्य है। तो यहाँ पर इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा वो है डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट आगे देखिए, हैप्पी प्लस की स्टेट हैप्पीनेस रिपोर्ट 2024 में राजस्थान देश में कौन से स्थान पर है? बताइए। हैप्पी प्लस की स्टेट हैप्पीनेस रिपोर्ट 2024 में राजस्थान देश में कौन से स्थान पर है? तो दोस्तों राजस्थान तेरहवें नंबर पर है। ठीक है, यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, तेरहवें नंबर पर। नेक्स्ट आगे देखिए, राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय, राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय नई दिल्ली द्वारा आयोजित भारत रंग महोत्सव में किसने विश्व रिकॉर्ड बनाया है? बताइए। भारतीय नाट्य विद्यालय नई दिल्ली द्वारा आयोजित भारत रंग महोत्सव में किसने विश्व रिकॉर्ड बनाया है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा, वो, वो विश्व रिकॉर्ड बनाया है दोस्तों जितेंद्र शर्मा ने। यहाँ पर डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही, जितेंद्र शर्मा ने। नेक्स्ट आगे देखिए, हाल ही में भारत की पहली जियो हेरिटेज साइट यानी कि भू विरासत स्थल किसे घोषित किया गया है? बताइए। भारत की पहली जियो हेरिटेज साइट किसे घोषित किया गया है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है रामगढ़ क्रेटर बारह, रामगढ़ क्रेटर बारह। तो यहाँ पर सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट आगे देखिए, देश का सबसे बड़ा डंपिंग यार्ड राजस्थान में कहाँ बन रहा है? देश का सबसे बड़ा डंपिंग यार्ड राजस्थान में कहाँ बन रहा है? तो दोस्तों ये किशनगढ़ में बन रहा है। यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, किशनगढ़। नेक्स्ट आगे देखिए, हाल ही में किसे वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद के प्रतिष्ठित युवा वैज्ञानिक पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? युवा वैज्ञानिक पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? दोस्तों ये हाल ही में किया गया है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों देखिए डॉक्टर ए मर्सीलता और डॉक्टर विशांत, इन दोनों को दोस्तों ये पुरस्कार मिला है। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। नेक्स्ट आगे देखिए, जयपुर की किस कवित्री ने इंग्लैंड में बार्न लिपि द्वारा आयोजित प्रतिष्ठित अंतर्राष्ट्रीय काव्य स्लैम प्रतियोगिता जीती है? बताइए दोस्तों, जयपुर की किस कवयित्री ने इंग्लैंड में बार्न लिपि द्वारा आयोजित प्रतिष्ठित अंतर्राष्ट्रीय काव्य स्लैम प्रतियोगिता जीती है? तो दोस्तों ये जीती है किसने? तो ये हेमांगी चक्रवर्ती ने जीती है। तो यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों, यहाँ पे ग्यारह नंबर का प्रश्न है।
आगे देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का वर्ष उन्नीस में लाहौर सम्मेलन जिसमें अंग्रेजों से पूर्ण स्वतंत्रता पाने का संकल्प अंगीकृत किया गया था, किसकी अध्यक्षता में ये हुआ था? दोस्तों पूर्ण स्वतंत्रता पाने का जो संकल्प है अंगीकृत किया गया था उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में, ठीक है, उसमें उस अधिवेशन की अध्यक्षता है वो किसने की थी? राइट आंसर हो जाएगा इसमें वो है दोस्तों जवाहरलाल नेहरू ने। तो यहाँ पर तीन नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। इसमें पूर्ण स्वाधीनता का लक्ष्य है वो रखा गया था। आगे देखिए यहाँ पे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को उनतीस अगस्त 1946 को पदभार सौंपा गया। उनतीस अगस्त 1946 को कौन सा पदभार सौंपा गया? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों संविधान प्रारूप समिति का अध्यक्ष का पद है ये इनको सौंपा गया था। यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। चौदह सॉरी तेरह नंबर का प्रश्न है, मौलाना अबुल कलाम आजाद को भारतीय खिलाफत समिति का अध्यक्ष चुना गया। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद को भारतीय खिलाफत समिति का अध्यक्ष चुना गया। इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों 1920 में ये समिति का अध्यक्ष चुना गया। एक नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए सूची फर्स्ट का सूची सेकंड से अपने को यहाँ पर क्या करना है, सुमेलित करना है। एक तरफ दोस्तों मकबरा, मस्जिद, मीनार और फतेहपुर सीकरी दे रखा है। अपने को बताना है कि इनका निर्माण है वो किसने करवाया था। अपने को बताना है कि इनका निर्माण किसने करवाया था। देखिए सासाराम में मकबरे का निर्माण, सासाराम में मकबरे का निर्माण है वो दोस्तों शेरशाह सूरी ने करवाया था, ठीक है। और यहाँ पर देखिए फतेहपुर सीकरी का जो निर्माण है वो दोस्तों अकबर ने करवाया था। जामा मस्जिद का निर्माण है ये दोस्तों शाहजहां ने करवाया था। और चार मीनार का निर्माण है ये दोस्तों मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने इसका निर्माण करवाया था। इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा वो दोस्तों आप सभी को पता लग गया होगा। यहाँ पे चार तीन दो एक इसका राइट आंसर हो जाएगा, चार तीन दो एक इसका बिल्कुल सही। पंद्रह नंबर का प्रश्न है, विधवा पुनर्विवाह को प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में राजमुंद्री सोशल रिफॉर्म एसोसिएशन स्थापित किया गया था। विधवा पुनर्विवाह को प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में राजमुंद्री सोशल रिफॉर्म एसोसिएशन स्थापित किया गया था। इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों ये स्थापित किया गया था दोस्तों वीरेशलिंगम द्वारा, वीरेशलिंगम द्वारा। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए यहाँ पे सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करना है। एक तरफ दोस्तों यहाँ पे पहाड़ियां दे रखी है, दूसरी तरफ पर्वतमाला दे रखी है। एक तरफ ए बी सी डी चार दे रखे हैं, दूसरी तरफ एक दो तीन दे रखे हैं, यानी कि एक ऑप्शन का उत्तर दो है, सॉरी यानी दो ऑप्शनों का उत्तर एक है, ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। देखिए मालखेत की जो पहाड़ियां हैं ये दोस्तों आप सभी को पता है, जो यहाँ पे सीधा सा मैंने आप बोला है कि मालखेत की पहाड़ियां हैं, ठीक है, ये कौन सी पर्वतमाला श्रेणी में स्थित है दोस्तों? जो ये मालखेत की जो पहाड़ी है ठीक है, ये उत्तरी अरावली में स्थित है। ठीक है, मालखेत की पहाड़ी कहाँ पर है? तो ये उत्तरी अरावली में ये स्थित है। अलवर और शेखावाटी की पहाड़ियाँ हैं, ये उत्तरी अरावली के क्षेत्र के अंतर्गत आती है। ठीक है, नागपानी दोस्तों यहाँ पर देखिए नागपानी, नागपानी जो पहाड़ियाँ हैं ये दोस्तों दक्षिणी अरावली के अंतर्गत आती है। कि कौन से अरावली के अंतर्गत है? दक्षिणी अरावली के अंतर्गत ये आती है। ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। आगे देखिए ये उदयपुर में है। ठीक है, बिलाली दोस्तों ये देखिए बिलाली जो पहाड़ी है ये दोस्तों कौन सी पर्वतमाला के अंतर्गत आती है? तो दोस्तों ये उत्तरी अरावली के अंतर्गत ही भी ये भी आती है। ठीक है, बिलाली भी किस में आती है? उत्तरी अरावली में। और नाग पहाड़ है ये दोस्तों मध्य अरावली के अंतर्गत आती है। ये आपको इसमें याद रखना है। तो अब इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों यहाँ पर देखिए इसमें पहले का तीन, दूसरे का दो, फिर वापस तीन और फिर एक। ठीक है, तो यहाँ पर तीन दो तीन एक अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा। तीन दो तीन एक इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, ये आपको याद रखना। आगे देखिए जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान का सर्वाधिक नगरीकृत जिला है। तो सर्वाधिक नगरीकृत जिला कौन सा है? तो वो है दोस्तों कोटा। सर्वाधिक नगरीकृत जिला कौन सा है? कोटा, साठ पॉइंट इकतीस प्रतिशत है। ठीक है, याद रखना। और न्यूनतम नगरीकृत कितना है? सिक्स पॉइंट थ्री नाइन। ठीक है, ये भी आपको इसमें याद रखना है। आगे देखिए दोस्तों इसमें राजस्थान में समवर्षा रेखाओं का मान किस दिशा की ओर कम होता जाता है? राजस्थान में समवर्षा रेखाओं का मान किस दिशा की ओर कम होता जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दक्षिण पूर्व में उत्तर पश्चिम की ओर। दक्षिण पूर्व में उत्तर पश्चिम की ओर ये कम होता जाता है। तो यहाँ पर दो नंबर का ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही। उन्नीस नंबर का प्रश्न है, निम्न में से कौन सा सही सुमेलित है? कौन सा इसमें सही सुमेलित है? सिर्फ एक ही सही सुमेलित है, वो अपने को यहाँ पर बताना है। दोस्तों यहाँ पर देखिए सही कौन सा सुमेलित है, एक ही सही सुमेलित है और वो मैं आपको दोस्तों यहाँ पे बता रहा हूँ। देखिए ध्यान से देखिए, खेरवाड़ा एस्बेस्टस दोस्तों खेरवाड़ा में, उदयपुर खेरवाड़ा में दोस्तों एस्बेस्टोस का उत्पादन होता है। तो ये इसमें सिर्फ और सिर्फ ये एक ही सही है। ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। तलवाड़ा सीसा जस्ता ये गलत हो जाएगा इसमें, बाकी सारे इसमें गलत दे रखे हैं, यही गलत दे रखा है दोस्तों इसमें, ये सॉरी एक ही सही दे रखा है तीन नंबर का, तो यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा इसमें। देखिए सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करना है। एक तरफ दोस्तों पर्यटक स्थल है और दूसरी तरफ स्थिति है। यहाँ पर देखिए लालगढ़ कहाँ पर है? लालगढ़ तो दोस्तों आप सभी को पता है कि ये बीकानेर में स्थित है, ठीक है। त्रिपुरा सुंदरी का मंदिर कहाँ पर है? तो ये बांसवाड़ा में है दोस्तों, ठीक है। गागरोन का किला कहाँ पर है? तो ये झालावाड़ में है। नाकोड़ा कहाँ पर है? तो ये बाड़मेर में है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तीन चार एक दो, तीन चार एक दो, इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन चार एक दो, यानी कि एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए भारत के, अब देखिए यहाँ पर 21 से लेकर और 25 प्रश्न तक पॉलिटिकल साइंस से संबंधित, यानी कि पांच प्रश्न आपको पॉलिटिकल साइंस से संबंधित परीक्षा में पूछे जाएंगे। देखिए भारत के संविधान के अनुच्छेद एक में उल्लेखित संघ यानी कि यूनियन शब्द कहाँ से लिया गया है? यूनियन शब्द कहाँ से लिया गया है? सही उत्तर हो जाएगा ये दोस्तों ब्रिटिश नॉर्थ अमेरिकन एक्ट अठारह सौ सड़सठ से ये संघ शब्द है वो लिया गया है। राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए बाईस नंबर का प्रश्न है, लोकसभा के निर्वाचन के लिए नामांकन पत्र, लोकसभा के निर्वाचन के लिए नामांकन पत्र दोस्तों भारत के किसी नागरिक द्वारा जिसका नाम किसी निर्वाचन क्षेत्र की मतदाता सूची में है दाखिल किया जा सकता है। बहुत ही अच्छा प्रश्न है दोस्तों, यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर इसमें हो जाएगा, ठीक है। यानी कि लोकसभा के निर्वाचन के लिए कोई भी नामांकन है वो भर सकता है, तो यहाँ पर इसमें लेकिन मतदाता सूची में उसका नाम होना चाहिए, तो यहाँ पर तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए उच्चतम न्यायालय को निम्न में से कौन सा प्रावधान संविधान का व्याख्याकार बताता है? उच्चतम न्यायालय को निम्न में से कौन सा प्रावधान संविधान का व्याख्याकार बताता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है न्यायिक पुनरावलोकन, न्यायिक पुनरावलोकन। तो यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए चौबीस नंबर का प्रश्न है, भारत के निर्वाचन आयोग के कार्य हैं। भारत के निर्वाचन आयोग के क्या क्या कार्य हैं वो अपने को यहाँ पर क्या करना है, बताना है, और कूट भाषा में अपने को क्या करना है, उत्तर देना है। देखिए निर्वाचन आयोग के कार्य, संसद एवं राज्य विधानमंडल, संसद एवं राज्य विधान मंडलों के सभी चुनाव करवाना बिल्कुल सही है। राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के लिए चुनाव करवाना ये भी बिल्कुल सही है। किसी राज्य में स्वतंत्र एवं निष्पक्ष चुनाव के लिए अनुकूलन दशा न होने पर राष्ट्रपति शासन लगाए जाने की संस्तुति करना यह गलत हो जाएगा दोस्तों। राष्ट्रपति शासन के लिए निर्वाचन आयोग है वो कभी नहीं बोलता, ठीक है।
वहाँ का उस क्षेत्र का यानी कि उस राज्य का राज्यपाल अवगत कराता है अगर संवैधानिक तंत्र विफल हो जाता है तो। ठीक है, ये इसमें तीसरा नंबर का ऑप्शन गलत दे रखा है। चौथा देखिए, निर्वाचन सूचियां तैयार कराने में, सॉरी, निर्वाचन सूचियां तैयार कराने के कार्य का निरीक्षण, निर्देशन एवं नियंत्रण। तो दोस्तों इसमें ये बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर एक, दो और चार ये इसमें सत्य है, तीसरा नंबर का इसमें गलत दे रखा है, तो यहाँ पर दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। पच्चीस नंबर प्रश्न है, किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा पृथक राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग का प्रावधान किया गया? किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा पृथक राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग का प्रावधान किया गया? इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें 89वां संविधान संशोधन अधिनियम। ठीक है, राइट आंसर हो जाएगा इसमें तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए यहाँ पे अब दोस्तों पांच प्रश्न जनरल साइंस से संबंधित परीक्षा में पूछे जाएंगे। ठीक है, देखिए यहाँ पे आर्किरी, देखिए आर्कियोपटेरिक्स योजक कड़ी है दोस्तों, आर्कियोपटेरिक्स ये योजक कड़ी है, तो ये किसके बीच की यानी कि किसके मध्य की योजक कड़ी है? ये कड़ी है दोस्तों रेप्टिलिया व रेवीज के मध्य की ये कड़ी है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर दो नंबर ऑप्शन हो जाएगा। आगे देखिए, पृथ्वी पर किसी वस्तु का पलायन वेग होगा, पृथ्वी पर किसी वस्तु का पलायन वेग होगा तो दोस्तों देखिए 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड ये होगा पृथ्वी पर किसी वस्तु का पलायन वेग। चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। 28 नंबर का प्रश्न है, भारत का प्रथम देसी विकसित डीएनए प्लाज्मिड टीका है तो वो कौन सा है? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों अपना इसमें कौन सा, तो वो है दोस्तों जायकोव डी। तो यहाँ पर तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा जायकोव डी। 29 नंबर प्रश्न है, मोमबत्ती जलने के दौरान किस प्रकार का परिवर्तन होता है? तो किस प्रकार का परिवर्तन होता है? तो दोस्तों भौतिक और रासायनिक दोनों परिवर्तन होते हैं मोमबत्ती के जलने पर, तो यहाँ पर इसमें राइट आंसर तीन नंबर ऑप्शन हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों यहाँ पर है तीस नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन निम्नलिखित में से कौन सी एक वातावरण में प्राकृतिक रूप से पाई जाने वाली ग्रीन ग्रीन हाउस गैस नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सी एक वातावरण में प्राकृतिक रूप से पाई जाने वाली ग्रीन हाउस गैस नहीं है? तो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों नाइट्रोजन ऑक्साइड। नाइट्रोजन ऑक्साइड ये प्राकृतिक प्राकृतिक रूप से पाई जाने वाली ग्रीन हाउस गैस है, वो ये नहीं है। यहाँ पर दो नंबर का ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ये देखिए ग्रीन हाउस गैसों की संख्या तीन से अधिक है, परंतु मुख्य गैस है वो कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन और नाइट्रस ऑक्साइड है। ठीक है, तो यहाँ पर इसमें राइट आंसर दो, दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
आगे देखिए दोस्तों यहाँ पे अब इंग्लिश से संबंधित पांच प्रश्न पूछे जाएंगे, इंग्लिश ग्रामर से संबंधित। देखिए दोस्तों यहाँ पे change the following sentence into direct speech, अपने को यहाँ पे डायरेक्ट स्पीच में क्या करना है, चेंज करना है। देखिए दोस्तों यहाँ पे she said that she was happy, ठीक है, तो अगर अपन इसको चेंज करते हैं तो दोस्तों क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा दोस्तों इसमें देखिए she said I was happy, क्या सही है? नहीं। I am happy she said, ये हो जाएगा दोस्तों इसमें बिल्कुल सही, I am happy she said. तो यहाँ पर दो नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। आगे देखिए यहाँ पर है थर्टी टू नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए एंटोनियम यानी कि अपने को विलोम शब्द यहाँ पर बताना है, ठीक है, अपने को यहाँ पर क्या करना है, विलोम शब्द है वो अपने को यहाँ पर बताना है। दोस्तों यहाँ पर देखिए शब्द दे रखा है, देखिए बेनेडिक्शन, बेनेडिक्शन, ठीक है दोस्तों, बेनेडिक्शन का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है आशीर्वाद। क्या मतलब होता है? आशीर्वाद इसका मतलब होता है। तो दोस्तों इसका विलोम क्या हो जाएगा? दोस्तों इसका जो विलोम हो जाएगा वो हो जाएगा क्रिटिसिज्म, यानी कि विवेचना या समालोचना करना, ठीक है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर एक नंबर का ऑप्शन हो जाएगा। आगे देखिए यहाँ पर है प्रीफिक्स, देखिए चूज द अप्रोप्रिएट प्रीफिक्स, तो यहाँ पर उपसर्ग अपने को यहाँ पर क्या करना है, बताना है। उपसर्ग हमेशा शब्द के आगे लगता है और यहाँ पे देखिए कंटेंट शब्द दे रखा है, ठीक है, कंटेंट शब्द के आगे उपसर्ग कौन सा लगेगा, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें मल कंटेंट लगेगा दोस्तों, इसमें एम ए एल शब्द लगेगा इसके आगे, कंटेंट के आगे। तो यहाँ पर चार नंबर का ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही। चौंतीस नंबर का प्रश्न है, यहाँ पे अपने को एरर बताना है कि कौन से पार्ट में एरर है। देखिए चार ऑप्शन दे रखे हैं यहाँ पर। देखिए पहला ऑप्शन है, ये एक लाइन ही है, ठीक है, अपने को बताना है कि इस लाइन में कहाँ पर गलती है। देखिए as it come to a stop the conductor called over in a loud voice, no error. तो बताइए दोस्तों यहाँ पे कौन से पार्ट में एरर है, यहाँ पे मैं आपको बता दूं तो देखिए इसमें जो कॉल्ड ओवर दे रखा है, इसके स्थान पर कॉल्ड आउट का प्रयोग उचित होता, ठीक है। तो यहाँ पे ओवर की जगह आउट का प्रयोग होता, ठीक है। तो यहाँ पर है तीन नंबर के पार्ट में एरर है, तो यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए a good man never his friend by making false promise. दोस्तों यानी कि आप यहाँ पे बोल सकते हैं सीधा सा कि झूठा मजाक या, या झूठा प्रॉमिस, ठीक है। तो यहाँ पर खालिस्तान में क्या आएगा, इसका मतलब हो जाएगा दोस्तों देखिए इलुडिस, इलुडिस का मतलब होता है कि तुम मजाक कर रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। छत्तीस नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, अब, अब यहाँ पे पांच प्रश्न है वो दोस्तों हिंदी से संबंधित पूछे जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर देखिए किस विकल्प में संधि विच्छेद सही है, यानी कि कौन से विकल्प में सही संधि विच्छेद है, एक में ही सही है और वो मैं आपको बता रहा हूं दोस्तों। वो देखिए अंबुर्मी, अंबु प्लस उर्मी, इसके अंदर सही संधि विच्छेद का प्रयोग होगा हुआ है, बाकी इसमें तीनों के अंदर है वो गलत हुआ है। तो यहाँ पर चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए प्रत्येक की दृष्टि से असुमेलित विकल्प का चयन कीजिए। देखिए रोजाना आपको मेरे साथ में चलना है और रोजाना टेस्ट जरूर देना है, ठीक है। परीक्षा की तिथि है वो आ चुकी है और रोजाना मेरे साथ में चलोगे तो आप फर्स्ट पेपर में आप बहुत अच्छा स्कोर है वो कर सकते हैं। बिल्कुल फ्री सुविधा है, तो आप इस चीज़ का ज़्यादा से ज़्यादा लाभ उठाएं। प्रत्येक की दृष्टि से असुमेलित विकल्प का चयन कीजिए। दोस्तों असुमेलित विकल्प का अपने को यहाँ पर चयन करना है। देखिए मानव प्लस ई मानवी, राधा प्लस ए राधे, मृ प्लस अक मारक। यहाँ पर देखिए स्थान प्लस अन्य है, स्थानीय, ये गलत हो जाएगा दोस्तों। इसमें देखिए इसमें ई एस ई ए का प्रयोग होगा दोस्तों इसमें, ठीक है। स्थानीय के अंदर स्थान प्लस ई ए, ई ए प्रत्यय का इसमें क्या होगा, प्रयोग होगा। अन्य यहाँ पर गलत दे रखा है तो यहाँ पर चार नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। अड़तीस नंबर का प्रश्न है, अविराम का अर्थ निरंतर होता है परंतु इसके समरूपी शब्द अविराम का अर्थ होता है। अविराम का अर्थ है निरंतर होता है परंतु इसके समरूपी शब्द अभिराम का अर्थ होता है। तो दोस्तों अभिराम का अर्थ क्या होता है, राइट आंसर हो जाएगा वो होता है दोस्तों इसमें सुंदर। अभिराम का मतलब क्या होता है, सुंदर। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए यहाँ पर चार अतिथि आ गए, उसको जलपान कराना है, मैं किस तरह की अशुद्धि है, तो इसमें अशुद्धि है दोस्तों वचन संबंधी अशुद्धि, उसको नहीं उनको जलपान कराना है, ठीक है, उसको नहीं उनको होगा तो ये सही होगा। तो यहाँ पर दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चालीस नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, देखिए ह्यूमैनिटेरियन के लिए हिंदी परिभाषिक शब्द है तो क्या हो जाएगा, ये तो सभी को पता है मानवीय, इसका अर्थ होता है मानवीय। एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। अब पांच प्रश्न दोस्तों यहाँ पे आपको मैथ से संबंधित और पांच प्रश्न है यहाँ पर आपको आगे रीजनिंग से संबंधित देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो पहला प्रश्न में थोड़ी सी यानी कि इकतालीस नंबर प्रश्न में थोड़ी सी मिस्टेक है तो इसको छोड़ दीजिए। बाकी इसमें देखिए फोर्टी टू नंबर का प्रश्न है, यदि प्रेक्षणों x, x plus तीन, x plus पाँच, x plus सात और यहाँ पे x plus दस का माध्य नौ है, तब अंतिम अंतिम तीन प्रेक्ष यानी कि प्रेक्षणों का माध्य है तो वो क्या होगा। अंतिम तीन प्रेक्षणों का माध्य है वो अपने को यहाँ पर ज्ञात करना है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं, देखिए कितनी संख्याएं दे रखी है यहाँ पे, एक x, दूसरी x plus तीन, तीसरी x plus पाँच, चौथी x plus सात और पांचवी है x plus दस। यानी कि इन संख्याओं को ऊपर लिख के और बटा पाँच बटा पाँच बराबर नौ लिखना है अपने को, ठीक है। अब दोस्तों इसको आप अगर जोड़ोगे, तीन और पाँच कितने होते हैं आठ, आठ और सात कितने होते हैं पंद्रह, पंद्रह और दस कितने होते हैं पच्चीस। तो दोस्तों क्या आ जाएगा इसमें, इसमें आ जाएगा पाँच एक्स प्लस पच्चीस बराबर पाँच इंटू नौ, ठीक है। पाँच तो इसमें क्या हो गए एक्स हो गए और पच्चीस ये टोटल हो गया बराबर। दोस्तों यहाँ पे पाँच तो बटे में था और नौ बराबर में था, तो यहाँ पर ये समीकरण इसमें बन गया है पाँच एक्स प्लस पच्चीस बराबर पाँच इंटू नौ। तो यहाँ पर दोस्तों आप सबसे पहले x निकालेंगे, तो x निकालेंगे तो दोस्तों यहाँ पर देखिए पाँच एक्स है, अब यहाँ पे पैंतालीस हो गए, नौ इंटू पाँच कितने हो गए पैंतालीस। तो पैंतालीस में दोस्तों पैंतालीस में से पच्चीस गए तो कितने बचे बीस, और बीस में आप पाँच का भाग दोगे तो क्या बचेगा चार। तो यहाँ पे x बराबर क्या आ जाएगा चार। अब अंतिम तीन संख्याएं हैं वो अपने को यहाँ पर निकालनी है, तो आप आसानी से निकाल सकते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर अंतिम तीन प्रेक्षणों का जो माध्य है वो दोस्तों ग्यारह से ही एक बटा तीन होगा। तो यहाँ पर आप एक बटा तीन, ये तीन नंबर का ऑप्शन है वो आपका इसमें क्या हो जाएगा राइट आंसर इसमें हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों, इसमें देखिए संख्या चौंतीस सतहत्तर में दोनों सात के स्थानीय मान अलग अलग ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों यहाँ पर सात के स्थानीय मान है वो अलग अलग ज्ञात करना है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए इसमें एक का तो क्या हो जाएगा सत्तर हो जाएगा, ठीक है, और एक का इसमें क्या हो जाएगा सात हो जाएगा। ये तो सभी को पता है, ये तो नॉर्मल आदमी भी कर सकता है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा, इसमें कौन सा सत्तर और सात, तो यहाँ पर तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। यहाँ पे देखिए बहुपद दे रखा है दोस्तों, ठीक है, और यहाँ पर इसका मानक रूप है वो क्या होगा वो अपने को बताना है। मैं आपको डायरेक्ट बता रहा हूँ दोस्तों। यहाँ पे देखिए U five plus two U square minus U square minus root five U, ठीक है। तो ये अपना इसमें राइट आंसर होगा, इसको भी छोड़ दीजिए, ये मैं अलग से टॉपिक इसका करवा दूंगा, ठीक है। 45 नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए आ, किसी शंकु के आधार का क्षेत्रफल 1386 सेमी है तथा इसकी ऊंचाई 28 सेमी हो तो इसके संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल ज्ञात करें। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए पाई आर स्क्वायर कितना दे रखा है, 1386 दे रखा है। तो अब अपने को यहाँ पर क्या निकालना है, आर स्क्वायर. तो आर स्क्वायर निकालेंगे तो दोस्तों क्या हो जाएगा इसमें 1386 इंटू सात बटे क्या हो जाएगा 22। अब काट दीजिए तो दोस्तों सीधा सा आपके पास में आर बराबर कितना आ जाएगा, 21 आ जाएगा, ठीक है। आप जब आर निकल कर आ गया तो दोस्तों यहाँ पर आप एल भी निकाल सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर जब एल निकल आ जाएगा, यानी कि देखिए यहाँ पर ऊंचाई तो दे रखी है 28, ठीक है, और त्रिज्या दोस्तों यहाँ पर अब आपके सामने आएगी 21, तो यहाँ पर 21 का स्क्वायर प्लस 28 का स्क्वायर, ये दोनों रूट में है। तो जब आप 21 का स्क्वायर और 28 का स्क्वायर प्लस करेंगे तो ये दोस्तों 1225 आ जाएगा, और ये 1225 है, ये रूट में है, ठीक है। तो यहाँ पे 35 आ जाएगा दोस्तों, इसमें क्या, इसमें आ जाएगा एल। तो यहाँ पे संपूर्ण पृष्ठ के क्षेत्रफल का जो सूत्र होता है वो होता है दोस्तों इसमें pi into R into into दोस्तों यहाँ पर देखिए आर प्लस एल, ठीक है। तो यहाँ पर है बाईस बटे सात इंटू इक्कीस और पैंतीस प्लस इक्कीस, ठीक है। तो यहाँ पे बाईस बटे सात इंटू इक्कीस इंटू छप्पन करोगे तो राइट आंसर आपके पास में आ जाएगा तीन हज़ार छः सौ छियानवे। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा 2 नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए 46 नंबर का प्रश्न है, ये प्रश्न है ये दोस्तों रीजनिंग से संबंधित है। आगे क्या आएगा वो अपने को यहाँ पर बताना है, तो आसानी से आप बता सकते हैं। देखिए यहाँ पे आ, आप अगर देखोगे तो देखिए आठ इंटू सात किया, आठ इंटू सात किया तो कितना आ गया, छप्पन आ गया, ठीक है। अब यहाँ पर आ, क्या करें, यानी कि किसको 8 से मल्टीप्लाई करें कि उत्तर आ जाए। तो ऑप्शन आपके पास में है 31 को 8 से मल्टीप्लाई कीजिए तो यहाँ पर 248 आ जाएगा। 2 नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है।
आगे देखिए दोस्तों, यहाँ पे एक निश्चित कूट भाषा में दोस्तों यहाँ पे देखिए बेंजामिन को उल्टा लिखा गया है, ठीक है, बेंजामिन को उल्टा लिखा गया B E N J A M I N, ठीक है, ये देखिए इसको उल्टा लिखा गया है उसी कूट भाषा में। यहाँ पे देखिए पोवर्टी को किस भाषा में लिखा जाएगा, तो इसको भी उल्टा लिखा जाएगा। तो शुरू कर दीजिए Y T R E V O P, अब ये किस में दे रखा है वो आपको इसमें देखना है दोस्तों। इसका राइट आंसर हो जाएगा, देखिए इसमें चार नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। आगे देखिए, यदि इंटू का अर्थ माइनस, प्लस का अर्थ इंटू, भाग का अर्थ प्लस और माइनस का अर्थ भाग हो, तो दोस्तों यहाँ पर देखिए पिचहत्तर माइनस पच्चीस, सॉरी एक सौ पिचहत्तर माइनस पच्चीस भाग पाँच प्लस दो इंटू तीन प्लस दस दे रखा है। अब दोस्तों इसके अगर अपन निशान चेंज करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर देखिए माइनस की जगह, माइनस की जगह दोस्तों अब अपन यहाँ पे क्या करेंगे दोस्तों, देखिए एक सौ पिचहत्तर है, ठीक है, तो दोस्तों एक सौ पिचहत्तर ये भाग है, ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर क्या हो जाएगा एक सौ पिचहत्तर माइनस पच्चीस, पच्चीस भाग पाँच। तो दोस्तों इसको जिस हिसाब से ये दे रखा है ना, ठीक है, उसके हिसाब से ही अपने को यहाँ पर क्या करना है, चेंज करना है। तो दोस्तों जैसे कि यहाँ पे एक सौ पिचहत्तर में पच्चीस का भाग दिया, यहाँ पे देखिए माइनस का अर्थ क्या दे रखा है, भाग, तो कितना हो गया दोस्तों सात आ गया, ठीक है। एक सौ पिचहत्तर में पच्चीस का भाग दिया तो दोस्तों कितना आ गया सात, माइनस का अर्थ यहाँ पे भाग दे रखा है ना। तो अब देखिए आगे भाग का अर्थ क्या है, भाग का अर्थ दोस्तों इसमें प्लस है, तो यहाँ पे प्लस पाँच, अब प्लस का अर्थ क्या है, प्लस का अर्थ इंटू, तो इंटू दो, इंटू का अर्थ क्या है तो माइनस तीन, और प्लस का अर्थ क्या है दोस्तों, प्लस का अर्थ इंटू, तो यहाँ पर ये इंटू, ठीक है। ये जैसे जैसे दे रखा है ना आप वैसे वैसे इसको करते जाइए, आपका सीधा सा राइट आंसर है वो निकल कर इसमें आ जाएगा। अब यहाँ पर क्या करेंगे, सबसे पहले इंटू करेंगे, तो इंटू है वो पाँच इंटू दो करेंगे तो कितना हो जाएगा दस, तो सात प्लस दस, अब माइनस तीन इंटू दस दे रखा है तो यहाँ पर कितना हो जाएगा माइनस तीस। अब दोस्तों यहाँ पे टोटल करोगे तो दोस्तों यहाँ पर देखिए दस कितना हो गया, दस और सात कितने हो गए तो दोस्तों सत्रह हो गए, और सत्रह माइनस तीस करोगे तो माइनस तेरह आ जाएंगे। तो यहाँ पर चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। यहाँ पर देखिए पाई चार्ट के माध्यम से अपने को यहाँ पर उत्तर बताना है। देखिए भोजन पर कुल अड़तालीस सौ रुपये का व्यय होता है, तो सभी मदों पर कुल कितने रुपए व्यय होते हैं? यहाँ पर देखिए भोजन पर व्यय बराबर कुल व्यय का, दोस्तों यहाँ पर देखिए कितना प्रतिशत है, यहाँ पर तीस प्रतिशत है, ठीक है। तो यहाँ पर आप सीधा सा आप लिख सकते हैं कि कुल व्यय इंटू तीस बटे सौ, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों कुल व्यय है वो कितना दे रखा है, देखिए यहाँ पर है अड़तालीस सौ दे रखा है, ठीक है। तो अड़तालीस सौ इंटू सीधा सा आप यहाँ पे कर लीजिए सौ बटे तीस, ठीक है। सीधा सा राइट आंसर निकल के आ जाएगा इसमें सोलह हजार रुपये। तो यहाँ पर दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। आगे देखिए यहाँ पे अब ये पचास नंबर का प्रश्न है, इनमें देखिए ऑप्शन यहाँ पे दे रखे हैं ऊपर ही, एक दो तीन चार, ठीक है। अब पचास और पाँच भी दे रखा है। अब यहाँ पर देखिए पचास नंबर का प्रश्न है, एम नगर डी से किस दिशा में स्थित है? तो अब अपने को ये बताना है कि ये जो दो ऑप्शन दे रखे हैं इन दोनों से क्या उत्तर निकाला जा सकता है, या सिर्फ पहले से उत्तर निकलता है, या सिर्फ दूसरे आ, से ही उत्तर निकल जाएगा, पहले की कोई ज़रूरत ही नहीं है, या दोनों की ज़रूरत है, या इनमें से किसी की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो वो आपको इसमें बताना है, ठीक है। और ये ऊपर ऑप्शन दे रखे हैं उनमें से आपको बताना है। देखिए नगर के दक्षिण में है नगर पी के, ठीक है, तो सीधा सा है इसमें पी और के का कोई लेना देना ही नहीं है। आगे देखिए नगर एम, नगर एम आर के उत्तर में है, आर के उत्तर में है, ठीक है, तो आर के उत्तर में है, जो नगर डी के पश्चिम में है, जो नगर डी के पश्चिम में है। तो दोस्तों ये सीधा सा इसमें डी के पश्चिम में हो जाएगा, यानी कि सिर्फ सेकंड ही अपने को जरूरत है, पहले की अपने को जरूरत नहीं है, सेकंड से ही उत्तर निकलता है। तो यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। देखिए इसमें यदि केवल उत्तर सेकंड के तथ्य उत्तर देने के लिए पर्याप्त है, जबकि उत्तर देने के लिए पर्याप्त नहीं है, पहला उत्तर देने के लिए पर्याप्त नहीं है, तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। अब देखिए कला संस्कृति से संबंधित प्रश्न है, सुमेलित कीजिए। एक तरफ संप्रदाय है, दूसरी तरफ प्रमुख पीठ है या गद्दी दे रखी है। दोस्तों यहाँ पर देखिए इसमें चरणदासी संप्रदाय की जो प्रमुख पीठ है वो दोस्तों कहाँ पर है? चरणदासी संप्रदाय की जो प्रमुख पीठ है वो दोस्तों कहाँ पर है? तो ये दिल्ली में है, ठीक है। और अलखिया संप्रदाय की जो प्रमुख पीठ है ये दोस्तों बीकानेर में है, और गुदड़ संप्रदाय की प्रमुख पीठ दांतड़ा भीलवाड़ा में है, और नवल संप्रदाय की प्रमुख पीठ है ये जोधपुर में है। तो यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तीन दो चार एक इसका राइट आंसर हो जाएगा, तीन दो चार एक इसका राइट आंसर। बावन नंबर का प्रश्न है, सूची फर्स्ट और सूची सेकंड को सुमेलित करना है। सूची फर्स्ट में त्योहार है, सूची सेकंड में उत्सव की तिथि या माह दे रखा है। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं बूंदी की कजली तीज, बूंदी की कजली तीज का जो त्यौहार है ये दोस्तों कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है दोस्तों भाद्रपद कृष्णा तृतीया को। होली का जो त्यौहार है ये दोस्तों फाल्गुन पूर्णिमा को मनाया जाता है। पर्युषण पर्व ये भाद्रपद माह में मनाया जाता है। गणगौर का त्यौहार है ये चैत्र माह में मनाया जाता है। तो इसमें सारे के सारे सही सुमेलित हैं, एक दो तीन चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए, अली बख्शी ख्याल राजस्थान के कौन से क्षेत्र में प्रचलित लोक नाट्य शैली है? ये तो सभी को पता होगा दोस्तों। राइट आंसर इसमें क्या हो जाएगा? अलवर। अलवर की है अली बख्शी ख्याल जो प्रसिद्ध है। राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, आहड़ सभ्यता के बारे में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। दोस्तों यहाँ पे अपने को निम्न कथनों पर विचार करना है, बताना है कि इनमें से कौन सा कथन है वो सत्य है और कूट भाषा में उत्तर देना है। ठीक है, कूट भाषा में क्या करना है? उत्तर देना है। देखिए, आहड़वासी तांबा गलाना जानते थे, आहड़वासी तांबा गलाना जानते थे, बिल्कुल सही है दोस्तों इसमें। आगे देखिए, ये लोग चावल से परिचित नहीं थे, ये गलत हो जाएगा दोस्तों, ये चावल से परिचित थे ये लोग, ठीक है, ये इसमें दूसरा नंबर का गलत दे रखा है। आगे देखिए, धातु का काम आहड़वासियों की अर्थव्यवस्था का एक साधन था, बिल्कुल सही है। यहाँ से काले रंग का मद्रभांड मिले हैं जिन पर सामान्यतः सफेद रंग से ज्यामितीय आकृतियां उकेरी गई है, बिल्कुल सही बात है। तो यहाँ पर देखिए दूसरा इसमें गलत दे रखा है, बाकी एक, तीन और चार ये इसमें क्या है, सही है। तो यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, राज्य में राजनीतिक गतिविधियों के संचालन हेतु किस राज्य में उन्नीस सौ चौंतीस में प्रजामंडल की स्थापना की गई? सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों जोधपुर में ये प्रजामंडल की स्थापना की गई। एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, यहाँ पे आधुनिक भारत का पिता किसे कहा जाता है? आधुनिक भारत का पिता है वो किसे कहा जाता है? राइट आंसर हो जाएगा राजा राम मोहन राय को कहा जाता है। तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसमें। ठीक है, प्रथम आधुनिक पुरुष भी कहते हैं इन्हें, युगदेत भी, युगदूत भी कहते हैं इन्हें। ठीक है, भारतीय राष्ट्रवाद का जनक भी इन्हें कहते हैं। तो यहाँ पर तीन नंबर ऑप्शन राइट आंसर। आगे देखिए, भारतीय जनता से किसने कहा था तुम वीर बनो, साहसी बनो, हिम्मत करो, इस बात पर गर्व करो कि तुम एक भारतीय हो, प्रत्येक भारतीय मेरा भाई है। दोस्तों ऐसा किसने कहा था? राइट आंसर हो जाएगा ये कहा था विवेकानंद ने। तो यहाँ पर दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, विवेकानंद ने। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करना है। सूची फर्स्ट में पुस्तकों के नाम है और सूची सेकंड में लेखक है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर देखिए गुलशन ए इब्राहिमी, गुलशन ए इब्राहिमी पुस्तक के लेखक हैं वो दोस्तों कौन है? तो वो है मोहम्मद कलीम फरिश्ता, मोहम्मद कलीम फरिश्ता, ठीक है। तारीख ए फिरोज शाही ग्रंथ के जो लेखक हैं वो है दोस्तों जियाउद्दीन बर्नी, और मुंतखब उल तवारीख ग्रंथ के रचयिता हैं दोस्तों अब्दुल कादिर बदायूनी, और अकबरनामा के लेखक हैं अबुल फजल। तो यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? चार तीन दो एक, इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए यहाँ पर ये जो कूट भाषा के हैं ये मैंने मिलान करने वालों के नीचे जो ऑप्शन दे रखे हैं वो काटे हुए हैं, ठीक है। तो चार तीन दो एक इसका राइट आंसर होगा। आगे देखिए निम्न वक्तव्यों पर विचार किए विचार कीजिए। यहाँ पर देखिए अठारह सौ सत्तावन के सिपाहियों के विद्रोह का तत्कालिक कारण था। तत्कालिक कारण क्या था अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का? तो दोस्तों देखिए ईस्ट इंडिया कंपनी के नियंत्रण का स्थानांतरण नहीं था कारण ये, अंग्रेजों द्वारा भारतीयों का शोषण ये भी कारण नहीं था, भारतीय एवं अंग्रेज सैनिकों के मध्य असमानता ये भी इसमें गलत है। नई एनफील्ड राइफलों के लिए सैनिकों को चर्बीयुक्त कारतूसों की आपूर्ति, ये इसमें गलत हो जाएगा, सॉरी ये इसमें सही हो जाएगा। ये ही अठारह सौ सत्तावन के सिपाहियों का विद्रोह का जो तत्कालिक कारण था वो यही था। केवल और केवल चार इसमें सही है, और केवल चार कौन से ऑप्शन में सही है? तो यहाँ पे पहले नंबर के ऑप्शन में ही सही है, तो ये पहला नंबर ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए गांधी जी के निम्नलिखित आंदोलनों का सही कालानुक्रम कौन सा है? सही कालानुक्रम कौन सा है दोस्तों? गांधी जी ने सर्वप्रथम आप सभी को पता होगा चंपारण सत्याग्रह यानी कि चंपारण आंदोलन में गांधी जी ने सर्वप्रथम भाग लिया था, और दोस्तों वो हुआ था उन्नीस सौ सत्रह में, ठीक है, उन्नीस सौ सत्रह में। उसके बाद में दोस्तों उन्नीस सौ अठारह में खेड़ा कृषि आंदोलन, ठीक है, यानी कि खेड़ा आंदोलन में भाग लिया था उन्नीस सौ अठारह में। और उसके बाद में दोस्तों आप सभी को पता है कि अहमदाबाद मिलों की जो हड़ताल थी, ठीक है, उसमें इन्होंने भाग लिया था, जो मजदूर आंदोलन हुआ था अहमदाबाद में, ये भी उन्नीस सौ अठारह में हुआ था। और उसके बाद में दोस्तों रोलेट एक्ट आया था जो उन्नीस सौ उन्नीस में आया था। तो यहाँ पे आप उत्तर का पता लगा सकते हैं क्या होगा इसमें, इसमें हो जाएगा दोस्तों तीन दो चार एक, तीन दो चार एक यहाँ पे देखिए पहले नंबर के ऑप्शन में दे रखा है, एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। अब दोस्तों यहाँ पे पंद्रह प्रश्न हैं वो शैक्षिक प्रबंधन से संबंधित परीक्षा में पूछे जाएंगे। देखिए विद्यालय प्रबंधन का प्रजातांत्रिक सिद्धांत है, तो वो कौन सा सिद्धांत है? वो सिद्धांत है दोस्तों सहभागी उत्तरदायित्व है। तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। बासठ नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए निःशुल्क और अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार अधिनियम दो हज़ार नौ के अनुसार प्रारंभिक शिक्षा के लिए प्रवेश प्राप्त कोई बालक प्रारंभिक शिक्षा पूरी करने तक निःशुल्क शिक्षा का अधिकार होगा, यानी कि सॉरी निःशुल्क शिक्षा का हकदार होगा। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए आप सभी को पता है कि चौदह वर्ष तक के बालकों को निःशुल्क शिक्षा है वो प्रदान की जाती है। तो यहाँ पर सभी प्रकार के विद्यालयों में चौदह वर्ष तक, तो यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा।
आगे देखिए इसमें तिरसठ नंबर का प्रश्न है। देखिए प्रारंभिक स्तर के शिक्षकों को तैयार करने हेतु पाठ्यक्रम एवं पाठ्य पुस्तकें तैयार करने वाली नोडल संस्थान है, तो वो पाठ्य पुस्तकें और पाठ्यक्रम तैयार करने वाली नोडल एजेंसी है वो दोस्तों राज्य शैक्षिक शोध एवं प्रशिक्षण संस्थान है। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर तीन नंबर ऑप्शन हो जाएगा। आगे देखिए चौंसठ नंबर का प्रश्न है, हमारी शिक्षा प्रणाली का भविष्य में अत्यावश्यक अंग निरीक्षण प्रणाली का उचित स्वरूप होगा। हमारी इच्छा है कि सरकार द्वारा चलाए गए विद्यालयों तथा महाविद्यालयों में निरीक्षकों की प्राप्त संख्या में नियुक्ति की जाए, जो समय समय पर इन विद्यालयों की गतिविधियों की व्याख्या भी प्रस्तुत कर सके। ये निरीक्षक इन विद्यालयों की परीक्षा में परीक्षा संबंधी कार्यों में भी सहायता करेंगे। यह संस्तुति किस आयोग की है? दोस्तों ये संस्तुति है, ये कौन से आयोग की है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ये है इसमें, बताइए दोस्तों, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ये वुड डिस्पैच किस वुड डिस्पैच आयोग की संस्तुति है। चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, संपूर्ण गुणवत्ता प्रबंधन किसी भी संस्थान के संचालन के लिए प्रयोजन मूलक किंतु युक्तिपरक उपागम है जो अपने ग्राहकों की आवश्यकता को केंद्र में रखता है। यह कथन है। संपूर्ण गुणवत्ता प्रबंधन किसी भी संस्थान के संचालन के लिए प्रयोजन मूलक किंतु युक्तिपरक उपागम है जो अपने ग्राहकों की आवश्यकता को केंद्र में रखता है। यह कथन है। यह कथन है, ये दोस्तों किसका कथन है? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों ये सेलिस का कथन है। तो यहाँ पर एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। छियासठ नंबर प्रश्न इसमें देखिए, संस्थागत योजना का स्वरूप है। संस्थागत योजना का स्वरूप है तो दोस्तों देखिए कक्षा अनुसार योजना, विषयानुसार योजना, अध्यापकानुसार योजना, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है उपरोक्त सभी। यहाँ पर चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा उपरोक्त सभी। सिक्सटी सेवन नंबर प्रश्न इसमें देखिए, नेतृत्व की नेतृत्व की वह शैली जिसमें बिना कर्मचारियों से परामर्श लिए नेता द्वारा ही सारे निर्णय किए जाते हैं तथा नेता का कर्मचारियों पर पूरा नियंत्रण रहता है। नेतृत्व की वह शैली जिसमें बिना कर्मचारियों से परामर्श लिए नेता द्वारा ही सारे निर्णय किए जाते हैं तथा नेता का कर्मचारियों पर पूरा नियंत्रण रहता है, इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें एकतंत्रीय अथवा आधिकारिक शैली। तो यहाँ पर दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा राजस्थान के समग्र शिक्षा अभियान का मुख्य लक्ष्य लक्ष्य नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा राजस्थान के समग्र शिक्षा अभियान का मुख्य लक्ष्य नहीं है?
दोस्तों जो मुख्य लक्ष्य है वो इसमें कौन सा नहीं है? तो देखिए दोस्तों, प्रौढ़ प्रौढ़ शिक्षा को बढ़ावा देना, ये इसका समग्र शिक्षा अभियान का मुख्य लक्ष्य नहीं है, तो यहाँ पर एक नंबर ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, बाकी तीनों लक्ष्य हैं। आगे देखिए, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड का कार्यकाल होता है, तो दोस्तों माध्यमिक शिक्षा बोर्ड का जो कार्यकाल है ये होता है तीन वर्ष का, तीन नंबर सॉरी दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, गतिविधि आधारित शिक्षण तथा व्यापक एवं सतत व्यापक मूल्यांकन प्रक्रिया के क्रियान्वयन के समन्वित कार्यक्रम में जिला समन्वयन समिति का अध्यक्ष होता है, तो जिला समन्वय समिति का अध्यक्ष होता है, इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है जिला शिक्षा अधिकारी प्रारंभिक, तो यहाँ पर एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसमें। आगे देखिए, उच्च अध्ययन शिक्षा संस्थान का कार्य है, उच्च अध्ययन शिक्षा संस्थान का कार्य है तो वो कौन सा है दोस्तों? यहाँ पर देखिए, शिक्षक शिक्षा में सामुदायिक कार्य को प्रोत्साहन देना, स्कूल शिक्षा में नवाचार के कार्यक्रमों को लागू करना, शिक्षा में एम फिल, एम एड व पी एच डी कार्यक्रमों का संचालन करना, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, डाइट में कितने प्रभाग हैं? डाइट में कितने प्रभाग हैं, इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों डाइट में आठ प्रभाग हैं, ठीक है, राइट आंसर हो जाएगा इसमें दो नंबर ऑप्शन सही। आगे देखिए, लॉकडाउन में सभी बच्चों को शिक्षा प्रदान करने के लिए शिक्षा विभाग ने एक जून 2020 से प्रतिदिन तीन यानी कि सवा तीन घंटे का शैक्षिक प्रसारण डीडी राजस्थान टीवी चैनल शुरू किया गया। इस कार्यक्रम को नाम दिया गया है दोस्तों, इस कार्यक्रम को नाम दिया गया शिक्षा दर्शन, तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, राजस्थान राज्य पाठ्यपुस्तक मंडल के अध्यक्ष कौन है? सही उत्तर हो जाएगा इसमें वो है शिक्षा मंत्री राजस्थान सरकार, चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 के क्रियान्वयन के बाद कक्षा कक्ष के बाद कक्षा कक्ष दोस्तों अप्रभावित है, क्योंकि शिक्षा का अधिकार विद्यालय में कक्षा की औसत आयु को प्रभावित नहीं करता। यहाँ पर एक नंबर का जो ऑप्शन है वो इसमें बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा।
तो दोस्तों प्रश्न आपको कैसे लगे कमेंट में ज़रूर बताएं और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।